Welcome to Blender. इस वीडियो में हम ये टेक्स्ट को एनिमेशन कैसे करना और इसमें एक्सप्लोड इफेक्ट कैसे देना ये सीखेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें। पहले इसे डिलीट कर देंगे और शिफ्ट ए टेक्स्ट ऐड करेंगे। एडिट मोड पर जाएंगे और यहाँ पर आप जो भी टाइप करना हो आप टाइप कर सकते हो। वापस ऑब्जेक्ट मोड पर जाएंगे, रोटेट करेंगे एक्स एक्सिस पर 90 डिग्री। अच्छा, अब इसमें ज्योमेट्री ऐड करने के लिए हम इसकी प्रॉपर्टी पर जाएंगे और यहाँ पर ज्योमेट्री में जाएंगे और एक्सट्रूड में हम करेंगे इसे पॉइंट वन, ऑफसेट में हम पॉइंट ज़ीरो टू। वैसे फिगर काफ़ी छोटी मैं लिख रहा हूँ क्योंकि मेरा जो यूनिट है वो मीटर में है, आपका सेंटीमीटर में भी हो सकता है, तो उस हिसाब से आप जो है टाइप करें। तो अब जो है अभी इसमें हमें मैश में कन्वर्ट करना पड़ेगा इसको, क्योंकि अभी जो है ये अल्फ़ाबेटिक ऑर्डर में है, मतलब कि ये अभी टेक्स्ट है। अग-, अगर हम टैब प्रेस करके एडिट मोड पर जाएंगे तो आप देख सकते हो इसमें हम अभी भी हम कुछ टाइप कर सकते हैं। तो इसे हम पहले कन्वर्ट करेंगे मैश में, कन्वर्ट टू मैश। अब हम एडिट मोड पर जाएंगे तो आप देख सकते हो ये ऑब्जेक्ट बन चुका है हमारा। और अब जो है हम इसमें साइड वॉल ऐड करेंगे, क्यूब, वायर फ्रेम मोड, इसकी साइज़ इंक्रीज करेंगे एक्स एक्सिस पर। और इसको जो है इसके अंदर मैच करेंगे, साइड से भी करेंगे स्मॉल वाई एक्सिस पर। तो एक बेस हमारा जो है वॉल बन चुका है इसके। अच्छा, अब इसमें जो है हम मटेरियल ऐड करेंगे। मटेरियल वैसे हम लास्ट में ऐड करेंगे, अभी इसमें हम मैश ऐड करेंगे क्योंकि इसमें जो है हमें एक्सप्लोड इफेक्ट ऐड करना पड़ेगा, तो हमें मैश की ज़रूरत पड़ेगी क्योंकि इत-, खा-, सिर्फ इतने ज्योमेट्री में जो है काम नहीं चलेगा। तो इसमें मॉडिफायर का यूज़ करेंगे हम रीमैश, वायर फ्रेम मोड पर जाएंगे तो आप देख सकते हो इसमें मैश ऐड हो रहा है। तो इसमें शार्प लेंगे और यहाँ से हम टाइप करेंगे सेवन। तो ऐसे ही आपकी मर्ज़ी, जितना ज़्यादा आप टाइप करोगे उतना ज़्यादा इसमें डिटेल आएगा। तो सेवन काफ़ी है और इससे अप्लाई कर देंगे। तो ये मैश ऐड हो चुका है। अब हम इसमें जो है क्विक इफ़ेक्ट ऐड करेंगे, मतलब कि एक्सप्लोजन इफ़ेक्ट। तो ऑब्जेक्ट में जाएंगे और यहाँ पर क्विक इफ़ेक्ट और यहाँ पर क्विक एक्सप्लोड। तो इसमें ऑलरेडी ये इफ़ेक्ट हमारा आ चुका है। अब हम प्ले करेंगे तो आप देख सकते हो ये एक्सप्लोड हो चुका है हमारा।
तो अब हम पार्टिकल सिस्टम में जाएंगे। तो आप देख सकते हो इसमें पार्टिकल सिस्टम अपने आप ही जनरेट हो चुका है। वैसे पार्टिकल सिस्टम क्या है ये हम डिटेल में किसी और वीडियो में समझेंगे। अभी के लिए आप इतना समझे कि जब भी हमें हज़ारों की तादाद में कोई ऑब्जेक्ट बनाना होता है, जैसा कि अगर आप बीच बना रहे हो और बीच पर आपको छोटे-छोटे पत्थर बनाने हैं जो कि हज़ारों की तादाद में होते हैं, तो उस केस में हम पार्टिकल सिस्टम का यूज़ करते हैं। तो इस केस में जो पार्टिकल सिस्टम है अपने आप ही जनरेट हुआ है, लेकिन कुछ सेटिंग हमें चेंज करनी है। तो क्योंकि ये हमारा एक एनिमेशन होगा तो इसमें फ्रेम रेट में हम स्टार्टिंग में वन रखेंगे और एंड में हम हंड्रेड रखेंगे, और लाइफ टाइम में भी हम हंड्रेड रखेंगे ताकि ये पूरा हंड्रेड फ्रेम तक का ये प्ले होगा, और यहाँ पर भी हंड्रेड रखेंगे। और ये नंबर में जो है इसमें टेन थाउजेंड रखेंगे, अभी के लिए फाइव हंड्रेड रखेंगे सिर्फ चेक करने के लिए। और अब हम इसे प्ले करेंगे तो आप देख सकते हो इसमें एक्सप्लोड हो रहा है ये। अच्छा, इसमें जो ये पीसीस है ये काफ़ी बड़े हैं, तो जैसा कि मैंने कहा यहाँ पर नंबर आप जितना ज़्यादा इंक्रीज़ करोगे उस हिसाब से ये डिटेल इसमें आएगी। तो टेन थाउजेंड हम करेंगे इसमें, और अब हम प्ले करेंगे तो आप देख सकते हो पार्टिकल्स जो है इसमें काफ़ी ज़्यादा तादाद में है। अच्छा, इसमें प्लेन ऐड करेंगे। और इसमें जो है हम मटेरियल ऐड करेंगे, इसको थोड़ा नीचे ले लेंगे प्लेन को, और इसमें जो है मटेरियल ऐड करेंगे और मटेरियल प्रीव्यू मोड पर जाएंगे पहले। तो इसमें एक जो है मिस्टेक है, वो मतलब कि एरर है, और वो ये है कि आप देख सकते हो इसमें काफ़ी खुला लग रहा है, मतलब रेंडर मोड में भी अगर हम जाएंगे तो ये जो बॉक्स है हमारा ये ओपन हो चुका है। तो अगर आपके केस में ऐसा हो तो मटेरियल मोड पर हम जाएंगे और यहाँ पर एक्सप्लोड जो फेड मटेरियल है इससे हमें डिलीट कर देना है, तो ये सही हो जाएगा और नया मटेरियल फिर से ऐड करना है। तो मटेरियल ऐड हो चुका है। अब इसमें हम टेक्सचर ऐड करेंगे। जो टेक्सचर जो हमारा होगा वो वुड टेक्सचर होगा। तो अगर आपके पास टेक्सचर है तो वो आप ऐड कर सकते हो। इसमें शेडिंग में जाएंगे और यहाँ पर हम ऐड करेंगे इमेज टेक्सचर और इसको कनेक्ट करेंगे कलर बेस कलर के साथ। ओपन करेंगे और जो भी टेक्सचर हो वो आप ऐड कर सकते हो। तो ये टेक्सचर है मेरे पास वुड वाला।
मटेरियल प्रीव्यू मोड। अच्छा, नहीं, अंदर जो ये हमारा लेटर है इसमें भी हम मटेरियल ऐड करेंगे। तो इसको एक बार देख लेते हैं, ये सही है। अब मटेरियल ऐड करेंगे। अब मटेरियल इसमें हम सेम मटेरियल ही ऐड करेंगे, जो बाहर है वही अंदर भी करेंगे। तो यहाँ पर न्यू की बजाय हमें यहाँ से डायरेक्ट सेलेक्ट करना है मटेरियल वन। तो आप देख सकते हैं इसमें भी मटेरियल ऐड हो चुका है। अच्छा, अब इसमें प्ले करेंगे। अच्छा, आप देख सकते हो ये जो है रैंडम बेसिस पर एक्सप्लोड हो रहा है। हमें जो एक्सप्लोड करना है वो लेफ़्ट टू राइट करना है। तो उसके लिए हम पार्टिकल सिस्टम पर जाएंगे, इसको सिलेक्ट करेंगे पहले। यहाँ पर टेक्सचर में जाएंगे और न्यू टेक्सचर ऐड करेंगे और उसके बाद टेक्सचर प्रॉपर्टीज़ पर जाएंगे और यहाँ पर आपको देखना होगा कि इसमें पार्टिकल सिस्टम ही सिलेक्ट करना है और यहाँ टाइप में हमें सेलेक्ट करना है ब्लेंड। तो अब हम इसे प्ले करेंगे। अच्छा, इसमें जो है अभी कोई थिकनेस नहीं है, तो थिकनेस ऐड करने के लिए एक सॉलिडिफाई का यूज़ करेंगे, मॉडिफायर। तो आप देख सकते हैं अब इसमें जो है थिकनेस ऐड हो चुकी है। हम देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा थिक हो चुका है अब, और एनिमेशन भी सही तरीके से हो रहा है। अच्छा, ये क्योंकि एक एनिमेशन है तो इसमें फिज़िक्स प्रॉपर्टीज़ भी ऐड करेंगे। तो ये जो नीचे प्लेन है इसमें हम पहले ऐड करेंगे ताकि ये जो भी ये मलबा है ये इसके ऊपर ही गिरे। तो फिज़िक्स प्रॉपर्टीज़ में जाएंगे और कोलिजन लेंगे और दो सेटिंग आपको ध्यान रखनी है, वो एक है डैम्पिंग और एक है फ्रिक्शन। दोनों को जो है हमें वन रखना है। डैम्पिंग को वन रखना है ताकि इसमें कोई बाउंस इफेक्ट ना आए, और फ्रिक्शन को भी वन रखना है ताकि ये मलबा इसमें गिरकर फिसल ना जाए, वो वहीं पर रहे। तो फिर, फिर से प्ले करेंगे तो आप देख सकते हो। अच्छा, ये अंदर जो हमारा लेटर है इस पर भी हम कोलिजन इफेक्ट ऐड करेंगे और इसमें भी सेम, इसमें वन डैम्पिंग को वन रखना है और फ्रिक्शन को ज़ीरो रहने देना है ताकि इस पर जो मलबा गिरे वो नीचे फिसल जाए। तो ये हमारा फाइनल रेडी हो चुका है। अब हम इसे रेंडर कर लेंगे। अच्छा, रेंडर हमें इसमें क्योंकि वीडियो फाइल बनानी है तो इसमें हम जाएंगे प्रॉपर्टीज़ पर और मैं जो है इसे ईवी में रेंडर करूँगा। इसे हम थर्टी टू, इसको भी थर्टी टू रख लूँगा। बहुत ज़्यादा डिटेल में हमें रेंडर नहीं करना है।
और यहाँ पर जाएंगे आउटपुट प्रॉपर्टीज़ पर और यहाँ से हम जो है पीएनजी से ए वी आई जेपेग लेंगे ताकि हम वीडियो फॉर्मेट में इसे आउटपुट कर सकें और क्वालिटी हम हंड्रेड रखेंगे। और बाकी आप भी इसमें चेंज कर सकते हो, अपने हिसाब से फॉर्मेट ले सकते हो, वो आपकी मर्ज़ी। और जब आपका जो है कैमरा सेटअप और लाइटिंग सेटअप आप ऐड कर लो तो यहाँ पर रेंडर में जाकर आप रेंडर एनिमेशन कर लो, तो आपकी जो वीडियो फाइल है वो आउटपुट हो जाएगी। अच्छा, इसमें हम लाइटिंग सेटअप भी ऐड कर लेते हैं। ये लाइट है, रेंडर मोड पर जाएंगे पहले और एक और लाइट ऐड करेंगे, शिफ्ट डी यहाँ पर रखेंगे। और कैमरा पोजीशन आपको जहाँ रखना हो तो वहाँ पहले आप व्यू पोर्ट में जाए और कीबोर्ड में कंट्रोल ऑल्ट और नंबर पैड ज़ीरो प्रेस करें, तो जो भी पोजीशन पर हो आप वहाँ पर कैमरा अपने आप आ जाएगा। और अब आप इसे जो है एडजस्ट कर सकते हो। इस प्लेन को बड़ा करेंगे और इस प्लेन पर भी जो है हम मटेरियल ऐड कर देंगे, कलर दे देंगे येलो। तो ये है हमारा फाइनल एनिमेशन। तो इसमें आप अपने हिसाब से अलग-अलग एंगल से भी वीडियो बना सकते हो, अपना नाम भी लिख सकते हो और जो भी आपको अच्छा लगे उस हिसाब से आप बना सकते हो। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें।